हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद सरफराज, मेरे YouTube channel E-Learning With Durgesh में आपका स्वागत है। आज हम भारत भूगोल सीरीज में तीसरे अध्याय में भारत संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं भारत श्रीलंका से अलग होता है। तो जो भारत है वह श्रीलंका से पाक जलडमरू मध्य से पाक जलडमरू मध्य से अलग होता है। पिछले वीडियो में भी हम इसके बारे में जान चुके हैं। अगला प्रश्न है, भारत का वह राज्य जिसकी सीमाएं तीन देशों से लगती है। तो भारत का एक राज्य सिक्किम ऐसा राज्य है जो नेपाल, भूटान एवं चीन, नेपाल, भूटान एवं चीन से अपनी सीमाएं स्पर्श करता है। आगे हम देखते हैं भारत के पांच शीर्ष भौगोलिक क्षेत्रफल वाले जिले, अर्थात भारत के पांच सबसे बड़े जिले। तो हम जानते हैं कि गुजरात का कच्छ सबसे बड़ा जिला है, दूसरे स्थान पे लेह है, तीसरे पे जैसलमेर, चौथे पे बाड़मेर और पांचवें पे बीकानेर। अब हम आगे देखते हैं मरकट द्वीप की संज्ञा से प्रसिद्ध है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह को मरकट द्वीप के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, हैदराबाद की जुड़वा नगर सिकंदराबाद है। जो हैदराबाद है उसका जुड़वा नगर सिकंदराबाद कहलाता है। उसी प्रकार कोची का जुड़वा नगर कौन सा है? तो कोची का जुड़वा नगर एर्नाकुलम, एर्नाकुलम है। आगे देखते हैं ऑपरेशन मेघदूत, जो ऑपरेशन मेघदूत है संबंधित था। तो जो ऑपरेशन मेघदूत है यह सियाचिन ग्लेशियर से पाक सेना की वापसी के लिए था, अर्थात सियाचिन ग्लेशियर पर पाक सैनिकों का अधिकार हो गया था, तो भारतीय सेना ने उन्हें वापस भेजने के लिए ऑपरेशन मेघदूत चलाया था। चलिए हम आगे देखते हैं पांडिचेरी, पांडिचेरी एक जिला भी है और पांडिचेरी एक केंद्र शासित राज्य है। पांडिचेरी केंद्र शासित राज्य है जिसमें चार जिले आते हैं, पांडिचेरी, कराईकल, यनम और माहे। तो जो पांडिचेरी है वह तमिलनाडु सीमा में स्थित है, पांडिचेरी तमिलनाडु सीमा में स्थित है। जो कराईकल है वह तमिलनाडु राज्य में स्थित है, मतलब पांडिचेरी और कराईकल तमिलनाडु में है। जो यनम, जो यनम है, यनम आंध्र प्रदेश की सीमा में, यनम आंध्र प्रदेश की सीमा में स्थित है। चलिए अब हम आगे, आगे देखते हैं। यदि आपको वीडियो साफ नहीं दिखा, दिखाई दे रहा है तो आप ऊपर जाके वीडियो की क्वालिटी बढ़ा सकते हैं, वहाँ से आपको वीडियो काफ़ी साफ दिखाई देगा। आगे देखते हैं जो यनम है यह आंध्र प्रदेश की सीमा में स्थित है। माहे, माहे केरल राज्य में स्थित है। ये सभी पुडुचेरी के जिले हैं। आगे देखते हैं हम काल स्वर्ग कटक स्थित है। तो काल स्वर्ग कटक अरब सागर में स्थित है। अरब सागर भारत के पश्चिम में है। आगे देखते हैं हिंद महासागर में किस द्वीप पर यूएसए का वायु सैनिक अड्डा है, अर्थात संयुक्त राज्य अमेरिका का वायु सैनिक अड्डा यह है डिएगो गार्सिया। अरब सागर में एक द्वीप है जिसे डिएगो गार्सिया के नाम से जाना जाता है और इस द्वीप पर यूएसए का सैनिक अड्डा है। आगे देखते हैं, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह दक्षिणतम विस्तार है। तो जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है यह हिमालय का ही भाग है। जब हम दक्षिणी पूर्वी एशिया के भौतिक स्वरूप को पढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि यही हिमालय पर्वत हिमालय पर्वत म्यांमार में अराकान योमा के नाम से जाना जाता है। फिर यही पर्वत अंडमान निकोबार द्वीप होते हुए जावा सुमात्रा का विस्तार होते हुए आगे तक चला जाता है। चलिए हम आगे देखते हैं, बेंगलुरु और चेन्नई में कौन सा शहर अधिक दक्षिणवर्ती है? तो जो बेंगलुरु है वह दक्षिण में स्थित है, चेन्नई उसके उत्तर में स्थित है। आगे देखते हैं, जम्मू कश्मीर के लद्दाख जिले में काराकोरम श्रेणी पर भारत का कौन सा ग्लेशियर स्थित है? तो जम्मू कश्मीर के लद्दाख जिले में काराकोरम श्रेणी पर भारत का सियाचिन ग्लेशियर है। यह भारत के सबसे बड़े ग्लेशियर हैं। आगे हम देखते हैं, चलिए आगे हम देखते हैं, एक मिनट। तो अगला प्रश्न है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार, तो भारत का अक्षांशीय विस्तार यदि हम छः डिग्री दो मिनट, छः डिग्री दो मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश देखिए तो यहाँ पे उत्तर आएगा आपका सैं इकतीस डिग्री चार मिनट। हम घटा देंगे सैंतीस डिग्री छः मिनट में से छः डिग्री चार मिनट, तो उत्तर आ जाएगा इकतीस डिग्री चार मिनट। यदि मुख्य भूमि पूछें तो सैंतीस डिग्री चार मिनट, सॉरी सैंतीस डिग्री छः मिनट में से आठ डिग्री चार मिनट को हम माइनस कर देंगे, तब उत्तर आएगा उनतीस डिग्री दो मिनट। चलिए आगे देखते हैं। इसके लिए आप हमारा पुराना वीडियो देख सकते हैं, उसमें आपको काफ़ी अच्छे से समझाया गया है, आपको समझने में भी आसानी होगी। आगे देखते हैं, समुद्री, एक समुद्री मील बराबर होता है, तो जो एक समुद्री मील होता है यह लगभग एक दशमलव आठ दो किलोमीटर, मतलब एक दशमलव आठ दो मतलब अठारह सौ मीटर मील होता है। इसे भी, इसे नॉटिकल मील, एक समुद्री मील को नॉटिकल मील के नाम से जाना, के नाम से जाना जाता है और एक नॉटिकल मील बराबर एक दशमलव आठ दो किलोमीटर होता है। इसे भी पिछले वीडियो में काफ़ी अच्छे से बताया गया है। आगे देखते हैं, क्रिक कहलाता है महासागर का स्थल में घुसा संकीर्ण जलीय भाग को क्रिक कहते हैं। आगे देखते हैं, भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र, भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र ई ई जे का विस्तार दो दशमलव जीरो दो मिलियन वर्ग किलोमीटर है। पुराने वीडियो में इस, इसे काफ़ी अच्छे से समझाया गया है, जिसका, जिस प्रकार भारत की स्थलीय सीमा होती है उसी प्रकार भारत की जलीय सीमा है और समुद्रों में काफ़ी दूर तक भारत का क्षेत्र पाया जाता है। इस क्षेत्र का माप नॉटिकल मील से होता है। कितने नॉटिकल मील तक भारत का अधिकार है इसे इसे जानने के लिए आप पुराने वीडियो को देखें।
आगे देखते हैं हम, भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित द्वीप है। तो भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित द्वीप रामेश्वरम है। यहाँ पे एक स्थान है धनुषकोडी। तो धनुषकोडी से तलैया मन्नार तक ही राम सेतु अर्थात एडम ब्रिज का साक्ष्य पाया जाता है। आगे देखते हैं हम, चंद्रभागा बीच स्थित है। तो चंद्रभागा बीच जो है वह उड़ीसा राज्य में स्थित है। आगे देखते हैं, नुब्रा नदी निकलती है। तो नुब्रा नदी सियाचिन ग्लेशियर से निकलती है और नुब्रा नदी घाटी से ही, जो नुब्रा नदी घाटी है वहीं से ही भारतीय सैनिक सियाचिन तक जाते हैं। चलिए हम आगे अब बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि अगरतला, जबलपुर, उज्जैन, गांधीनगर में से कौन सा नगर कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर स्थित है? तो गांधीनगर इन नगरों में से ऐसा नगर है जो कर्क रेखा के निकट स्थित है। इस प्रश्न को समझने के लिए आपको मैप की आवश्यकता होगी। जहाँ जहाँ से कर्क रेखा गुजरा है वहाँ वहाँ पे उस उस राज्य में कौन से प्रमुख शहर है, इसे आपको पूरे राज्य के प्रमुख नगरों को जानना पड़ेगा, तभी आपका यह प्रश्न सही हो पाएगा एग्जाम में। आगे हम देखते हैं, दिल्ली, जोधपुर, कोलकाता तथा नागपुर में कौन सा नगर कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट स्थित है? तो यह कोलकाता है। आगे हम देखते हैं, भारत की भूगर्भिक संरचना। अब यहाँ पे हम पढ़ेंगे भारत की भूगर्भिक संरचना। तो इसमें हम देखेंगे कि भारत में विद्यमान भारत में विद्यमान भूवैज्ञानिक संरचनाओं में प्राचीनतम से नवीनतम की ओर का सही क्रम है। तो इसका क्रम है धारवाड़ सबसे पुरानी है, फिर कुडप्पा है, फिर विंध्यन है, फिर गोंडवाना लैंड है। तो यही क्रम है, सबसे धारवाड़ है, फिर कुडप्पा है, फिर विंध्यन है, फिर गोंडवाना है, प्राचीनतम से नवीनतम की ओर। आगे देखते हैं हम, खनिज संसाधन की दृष्टि से भारत का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भौमिकी समूह है। तो धारवाड़ भारत का प्रमुख खनिज की दृष्टि से भौमिकी समूह है। आगे हम देखते हैं भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई तो 15,200 किलोमीटर इसे हम बता चुके हैं। आगे हम देखते हैं भारत की जलीय सीमा की लंबाई। यदि कुल जलीय सीमा पूछे तो इसमें हम अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप को भी शामिल करते हैं, तब इसकी लंबाई 7,516.5 किलोमीटर हो जाती है। यदि भारत भारत के मुख्य भूमि की धरातलीय तटीय क्षेत्र पूछे तो वह इकसठ सौ किलोमीटर है, जिसमें भारत के कुल नौ राज्य आते हैं। आगे देखते हैं कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। पिछले वीडियो में भी यह प्रश्न पे डिस्कशन हो चुका है।
चलिए हम आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए दिया गया है ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए आप हमारे इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप टेलीग्राम ऐप पे durgesh sir बिना स्पेस के सर्च करेंगे, वहाँ पे चैनल आएगा E-Learning With Durgesh, आप वहाँ से जुड़ जाइए। महत्वपूर्ण सूचना और इस वीडियो का पीडीएफ आपको वहीं पे मिलेगा। यदि आपको वीडियो साफ नहीं दिखाई दे रहा है तो ऊपर जाकर आप वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिए। चलिए आगे हम चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। तो देखिए हम पढ़ रहे थे भारत की भौमिकी संरचना। अब हम आगे चलेंगे अगले पेज पे, तो आगे बढ़ते हैं। चलिए शुरू करते हैं, एक मिनट। चलिए इसमें हम देखते हैं भारत की भौमिकीय संरचना। भारत के मानक समय, जो भारत का मानक समय है, भारत का मानक समय देशांतर के राज्यों की संख्या है। अर्थात भारत का जो मानक समय है वह भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरता है, तो यह भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरता है। उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, बाकी आप दो राज्यों के नाम बताइए। चलिए आगे देखते हैं हम। भारत की जनसंख्या का विश्व में स्थान है, तो भारत की जनसंख्या का विश्व में दूसरा स्थान है। चलिए आगे देखते हैं। झारखंड, मणिपुर, मिजोरम तथा त्रिपुरा में से वह राज्य जो कर्क रेखा के उत्तर में अवस्थित है, तो यह मणिपुर है। इसके लिए आपको एटलस की आवश्यकता पड़ेगी, एटलस से ही यह प्रश्न आपका सही हो सकता है। आगे देखते हैं, बेंगलुरु चेन्नई में से वह कौन सा शहर है जो अधिक दक्षिणवर्ती है, तो वह है बेंगलुरु, क्योंकि बेंगलुरु काफ़ी दक्षिण में स्थित है। आगे देखते हैं हम, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम में वह कौन सा राज्य है जो बांग्लादेश से सीमा नहीं बनाता, तो मणिपुर एक ऐसा राज्य है जो बांग्लादेश से सीमा नहीं बनाता है। आगे देखते हैं, भारत के किस प्रदेश की सीमा म्यांमार में सर्वाधिक स्पर्श करती है, तो पिछले वीडियो में ही बताया गया था कि अरुणाचल प्रदेश एक ऐसा राज्य है जो म्यांमार के साथ सर्वाधिक सीमा साझा करती है। आगे देखते हैं, इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट अन्य जिस नाम से जाना जाता है वह है, तो इसे हम पिगमेलियन, इसे हम पिगमेलियन तथा पार्सन पॉइंट, पिगमेलियन तथा पार्सन पॉइंट के नाम से जानते हैं। आगे देखते हैं, पांडिचेरी केंद्रशासित क्षेत्र के अंतर्गत सम्मिलित है, तो माहे जो केरल में है, कारिकल तथा पांडिचेरी यह तमिलनाडु में है, और यनम जो आंध्र प्रदेश में, यह चार जिले पुडुचेरी में शामिल है। आगे देखते हैं, देश के देश के जिस राज्य में जिलों की सर्वाधिक संख्या है तो यह उत्तर प्रदेश है। इसमें दिया गया है चौहत्तर, लेकिन वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश में कुल पचहत्तर जिले हैं और यहाँ पे अस्सी लोकसभा सीटें हैं तथा इकतीस राज्यसभा सीटें हैं। वर्तमान समय में इकतीस लोक राज्यसभा सीटें हैं तथा बत्तीस सॉरी अस्सी अस्सी लोकसभा सीटें हैं। यदि आप 18 वर्ष की आयु पूरे कर चुके हैं, यदि आप वोट देने के लिए वैध हैं तो आप वोट देने ज़रूर जाएं। आप वोट किसी भी पार्टी को दें। यदि आपके क्षेत्र में कोई भी ऐसा सदस्य, किसी भी राजनीतिक पार्टी का ऐसा सदस्य जो चुनाव लड़ रहा है, आप उसे योग्य नहीं समझते हैं तो आप वोट देने ज़रूर जाएं। नोटा पे बटन दबाएं, लेकिन वोट देने आप ज़रूर जाएं, क्योंकि लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत जनता होती है। यदि जनता ही उसमें भाग न ले तो ये चुनाव का क्या मतलब होगा। चलिए हम आगे देखते हैं कि देश सॉरी भारत का प्रथम मानचित्र बनाया गया था। तो भारत का प्रथम मानचित्र एनविले एनविले ने सत्रह सौ बावन ईस्वी में भारत का प्रथम मानचित्र बनाया। आगे देखते हैं, भूगोल के पिता की उपमा प्रदान की गई। तो हिकैटियस को भूगोल के पिता की उपमा प्रदान की गई क्योंकि हिकैटियस ने भूगोल को सर्वप्रथम क्रमबद्ध किया। आगे हम देखते हैं, काराकोरम राजमार्ग पाक अधिकृत कश्मीर को चीन के जिस प्रांत से जोड़ता है, जो काराकोरम दर्रा है वह पाक अधिकृत कश्मीर को चीन से जोड़ता है, तो वह है चीन का सिंकियांग, सिंकियांग प्रांत। वह है चीन का, सॉरी एक मिनट, वह है चीन, वह है चीन का सिंकियांग प्रांत। चलिए आगे हम देखते हैं, भारत के रूर प्रदेश की उपमा दी गई है। तो छोटा नागपुर के पठार को रूर की उपमा दी गई। अब ये रूर प्रदेश क्या है? तो यह जर्मनी में एक क्षेत्र है, रूर और राइन दो नदी है, उसके बीच के क्षेत्र में सर्वाधिक कोयला पाया जाता है, इसीलिए छोटा नागपुर पठार पे भी भारत का सर्वाधिक खनिज पाया जाता है, इसलिए इसे भारत का रूर कहा जाता है। चलिए आगे देखते हैं हम, मालाबार तट की विशेष स्थलाकृति है, तो मालाबार तट पे कयाल पाए जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम, भारत चीन सीमा की लंबाई, भारत के राज्यों की चीन के साथ सीमा लंबाई कितनी है? तो सर्वाधिक सीमा जम्मू कश्मीर सॉरी जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के साथ 1170 किलोमीटर की सीमा बनती है चीन के साथ 1170 किलोमीटर की सीमा बनती है। अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे मैकमोहन रेखा है, जहाँ पे 1140 किलोमीटर की सीमा बनती है। यदि एक राज्य से पूछे तो अरुणाचल प्रदेश के साथ चीन की सर्वाधिक सीमा लगती है। आगे हम देखते हैं उत्तराखंड के साथ तो 650 किलोमीटर, भूटान के साथ 500 किलोमीटर और सिक्किम के साथ 225 किलोमीटर की सीमा चीन के साथ लगती है।
चलिए हम आगे देखते हैं, भारत के कितने राज्य पड़ोसी देशों से स्थलीय सीमाओं से जुड़े हैं? तो भारत के सत्रह ऐसे राज्य हैं जो विदेशी सीमाओं से जुड़े हुए हैं। यदि हम जोड़े तो गुजरात है, राजस्थान है, पंजाब है, जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, पश्चिम बंगाल है, सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर है, मिजोरम है, त्रिपुरा है, असम है। तो इस प्रकार सत्रह राज्य पड़ोसी देशों से सीमा साझा करते हैं। भारत का हृदय स्थल माना जाता है। तो जो भारत का हृदय स्थल है उसे गंगा के मैदान को माना जाता है, क्योंकि गंगा गंगा के मैदान में काफ़ी अनाज का उत्पादन होता है जो आजीविका के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आगे हम देखते हैं, भारत में कोयला उत्पन्न करने वाला भौमिकीय समूह है। तो गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड या गोंडवाना भूभाग में भारत की अंठानवे प्रतिशत कोयला पाया जाता है। सन 2016 के उत्तर प्रदेश पीसीएस, यूपी पीसीएस में यह प्रश्न था कि सर्व सर्वाधिक कोयला कहाँ पाया जाता है, तो अंठानवे परसेंट कोयला गोंडवाना क्षेत्र में पाया जाता है। आगे हम देखते हैं हिमालय एवं गिरिपद। हिमालय एवं गिरिपद के सहारे भूकंप की सर्वोत्तम व्याख्या की की जाती है। तो यह प्लेटों के अभिसरण के संदर्भ में यह व्याख्या की जाती है। आगे देखते हैं हम भूवैज्ञानिक संरचना की दृष्टि से मेघालय है। तो जो मेघालय है वह छोटा नागपुर पठार और दक्कन पठार का ही भाग है, जो राजमहल पहाड़ियों का पूर्वी विस्तार है। बीच में नदियों ने इसे काट दिया है, जहाँ पे बांग्लादेश देश है और जिसे मालदा गैप के नाम से जानते हैं। आगे देखते हैं हम आद्य कल्प में भारत की पहली ज्वालामुखी क्रिया हुई थी। तो बिहार में, बिहार की डालमा की पहाड़ियों पर, बिहार की डालमा की पहाड़ियों पे भारत में सर्वप्रथम ज्वालामुखी क्रिया हुई थी। अब देखते हैं भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी गाडविन ऑस्टिन केटू, जिसे गाडविन ऑस्टिन और केटू के नाम से जाना जाता है, यह काराकोरम श्रेणी पर स्थित है। वर्तमान समय में यह पीओके पाक अधिकृत कश्मीर अर्थात पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर क्षेत्र में स्थित है। अगला देते हैं हम लद्दाख श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है। तो राकापोसी लद्दाख का सर्वोच्च शिखर है और राकापोसी विश्व का सबसे तीव्र ढाल वाला पर्वत चोटी है। चलिए आगे हम देखते हैं। अब अगला प्रश्न है, सचर जोन अलग करती है। यहाँ पे मार्कर नहीं चल रहा है, आप समझ लीजिए। नीचे से तीसरा पॉइंट, सचर जोन अलग करती है। तो सचर जोन ट्रांस हिमालय एवं बृहद हिमालय को अलग करता है और ट्रांस हिमालय के अंतर्गत भारत की तीन श्रेणियां आती है, लद्दाख, जास्कर और काराकोरम। नीचे है तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो नाम से जाना जाता है, इसे ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है।
इसे जमुना नाम से जाना जाता है। इसे अलग अलग स्थान पे अलग अलग नामों से जाना जाता है। अगले कुछ वीडियो में इसका काफ़ी विस्तार से अध्ययन करेंगे हम नदियों का। आगे चलते हैं हम। गंगोत्री हिमनद स्थित है, तो गंगोत्री हिमनद कुमायूं हिमालय में स्थित है। चलिए हम अब चलते हैं अगले टॉपिक पे। चलिए इसमें हम देखते हैं भारत में वर्तमान में शामिल है, तो प्रायद्वीपीय भारत में वर्तमान में सभी अवशिष्ट पहाड़ियाँ शामिल हैं। आगे देखते हैं हम करेवा के लिए, करेवा के लिए हिमालय का प्रसिद्ध भाग है, तो कश्मीर हिमालय, करेवा कश्मीर हिमालय का भाग है। आगे देखते हैं केसर, जाफरान की खेती की जाती है, तो यह करेवा पे केसर की खेती की जाती है जो काफ़ी महंगा होता है। आगे देखते हैं वैष्णो देवी, अमरनाथ गुफा एवं चरार शरीफ यह प्रमुख धार्मिक स्थल है जो कश्मीर हिमालय में स्थित है। आगे हम देखते हैं काली नदी सहायक नदी है, तो काली घाघरा की सहायक नदी है। आगे देखते हैं फूलों की घाटी स्थित है, तो कुमायूं हिमालय चमोली में फूलों की घाटी है। गोंडवाना क्रम की चट्टानें पाई जाती है, तो गोंडवाना क्रम की चट्टानें दामोदर घाटी में पाई जाती हैं। आगे देखते हैं हम गोंडवाना लैंड के टूटने से, सॉरी गोंडवाना लैंड के टूटने का क्रम प्रारंभ हुआ, तो जुरासिक काल में गोंडवाना लैंड की चट्टानें टूटने प्रारंभ हुई। आगे देखते हैं हम भारत के किस क्रम की चट्टानों में पेट्रोलियम पदार्थ पाए जाते हैं, तो भारत के टर्शियरी चट्टानों में पेट्रोलियम पाए जाते हैं, जिसमें असम, गुजरात, राजस्थान यह राज्य है जहाँ पे पेट्रोलियम पाए जाते हैं। इयोसिन एवं ओलिगोसीन की संरचना में भी पेट्रोलियम का विस्तार है। आगे हम देखते हैं वह चट्टान जिसमें पन्ना तथा गोलकुंडा की हीरे प्राप्त होते हैं, तो विंध्यन क्रम की चट्टानें ऐसी हैं जहाँ पे गोल हीरे की प्राप्ति होती है, यह मध्य प्रदेश राज्य में है। आगे देखते हैं गोंडवाना क्रम की चट्टानों की विशेषता है, तो जो गोंडवाना क्रम की चट्टानें हैं ये परतदार हैं, इनमें मछलियों और रेंगने वाले जीवों के अवशेष पाए जाते हैं। भूसन्नति को पर्वतों का पालना कहा था, भूसन्नति को पर्वतों का पालना कहा था। यह कथन किस भूगोलवेत्ता का? तो यह कोबर महोदय ने कहा था कि भूसन्नति को पर्वतों का पालना। आगे हम देखते हैं दिल्ली क्रम की शैल बनी हुई है, दिल्ली क्रम की शैल कुडप्पा क्रम की चट्टानों से निर्मित है। आगे हम देखते हैं पशुचारण, पशुचारण के लिए शीतोष्ण मुलायम घासों को कहते हैं, तो गुलमर्ग, गुलमर्ग सोनमर्ग जम्मू कश्मीर में है। बुग्याल और पयाल यहाँ पे उत्तर प्रदेश गलत दिया हुआ है, बुग्याल और पयाल आपका हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। आगे देखते हैं राजस्थान में तांबा, कोबाल्ट तथा रांगा प्राप्त होता है, तो यह कुडप्पा क्रम की शैलों में इसका विस्तार पाया जाता है। आगे देखते हैं हम दक्कन ट्रैप का निर्माण मुख्यतः हुआ था, तो यह बेसाल्टी चट्टानों में, दक्कन ट्रैप बेसाल्टी चट्टानों में हुआ था।
आगे हम देखते हैं, राजस्थान का मरुस्थलीय भाग भूगर्भिक संरचना की दृष्टि से विस्तार है, तो यह प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है। आगे हम देखते हैं, मालाबार तट की विशेष स्थलाकृति है, तो यह कयाल स्थलाकृति है। भारत में तटरेखा से लगे राज्य कितने हैं? तो ये नौ हैं। अगर इसकी हम गणना करें तो सबसे पहले देखेंगे गुजरात, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। आगे चलते हैं, शिवाराय पहाड़ियाँ स्थित है, तो जो शिवाराय पहाड़ी है वह तमिलनाडु में है। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाइए, E-Learning With Durgesh पे, वहाँ प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको भारत भूगोल की सीरीज मिलेगी। उसमें आपको हिमालय, भारत की औसती व विस्तार, दक्षिण भारत की पर्वतीय पठार और प्रायद्वीपीय पठार का संपूर्ण विस्तृत वीडियो वहाँ पे मिल जाएगा, जिसे देख के आप काफ़ी अच्छे से इसे समझ सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर है, जिसे हम सैडल पीक के नाम से जाने, जानते हैं और इसे हम पल्याण शिखर के नाम से भी जानते हैं। गुरु शिखर चोटी अवस्थित है, तो यह राजस्थान में है, जो अरावली पर्वत की सर्वोच्च ऊंची चोटी है। नंदा देवी चोटी भाग है, तो यह कुमायूं हिमालय का भाग है नंदा देवी चोटी। आगे देखते हैं हम, मांडव पहाड़ी स्थित है, तो मांडव गिर ये पहाड़ियाँ गुजरात में हैं। आगे देखते हैं हम, बालाघाट हरिश्चंद्र सतमाला की पहाड़ी स्थित, तो ये महाराष्ट्र में है। चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं, आगे देखते हैं, श्रीहरिकोटा द्वीप स्थित है, तो यह श्रीहरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश के निकट पुलिकट झील है, वहाँ पे स्थित है। उसके, उसके पूरब में कोरी निवेशिका जिसमें स्थित है वह है तो कच्छ का रन, वह क्षेत्र कच्छ का रन है। आगे देखते हैं हम, कार्डमा पहाड़ी जिन राज्यों की सीमा पर स्थित है वह है केरल और तमिलनाडु। कार्डमा पहाड़ी केरल और तमिलनाडु, कार्डमा पहाड़ी केरल और तमिलनाडु के क्षेत्र में स्थित है। आगे देखते हैं हम, भारतीय राज्य में सर्वाधिक तटरेखा है, तो गुजरात एक ऐसा राज्य है जो सर्वाधिक तटरेखा वाला राज्य है। सिलवासा की राजधानी अर्थात सिलवासा राजधानी है, तो दादर नागर हवेली भारत का एक केंद्र शासित राज्य है, इसकी राजधानी सिलवासा है। चलिए आगे हम देखते हैं, कुल्लू की घाटी अवस्थित है, तो ये धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणी के बीच स्थित है जो जम्मू कश्मीर में है। आगे देखते हैं हम, भारत का प्राचीनतम पर्वत है, तो भारत का प्राचीनतम पर्वत अरावली पर्वत श्रेणी है। यह प्रश्न इस बार 2019 यूपी बीएड में पूछा गया था। आप ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है E-Learning With Durgesh. टेलीग्राम पर भी आप E-Learning With Durgesh सर्च कर कर सॉरी टेलीग्राम ऐप पे जाए और बिना स्पेस के durgesh sir सर्च करें, हमारा चैनल आ जाएगा E-Learning With Durgesh, उससे आप जुड़ सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल TET, CTET, super TET, रेलवे, लेखपाल, लोअर पीसीएस, net जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करवाता है। उसके साथ ही आपको सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के संपूर्ण नोट्स भी उपलब्ध हो जाएगा। यदि आप ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारा कोचिंग उत्तर प्रदेश के जौनपुर ज़िले में स्थित है। उसका पता है टीडी कॉलेज रोड, निकट अनुपम जलपान, वेद कॉन्वेंट, थर्ड फ्लोर। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। Thank you.